नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ये फ्यूचर का जो है पहला क्लास है आपका, जो बेसिक्स चीज़ें होती हैं जहाँ पे आपको दिक्कत हो रही है उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो लाता रहूँगा, आप देख के समझ जाना, चीज़ें आपको जो है क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पे जो है बेसिक्स चीज़ें हैं, इंस्ट्रूमेंट टाइप क्या होता है, अंडरलाइंग एसेट्स क्या होते हैं, एक्सपायरी डेट क्या होता है, ओपन प्राइस क्या होता है, हाई प्राइस क्या होता है, लो प्राइस क्या होता है, क्लोजिंग प्राइस क्या होता है, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ट्रेडेड क्या होता है, टर्नओवर क्या होता है और आपका अंडरलाइंग वैल्यू क्या होता है, चीज़ें बताने वाला हूँ। ये समझ जाओगे तो आने वाला प्रोसीजर जो है आपको futures के बारे में वो समझ में आ जाएगा। मेनली जो है मैं NISM का जो बुक है आपका इक्विटी डेरिवेटिव का, उसमें जो भी इंफॉर्मेटिव मुझे चीज़ें दिख रही हैं जो आपको हेल्प कर सकती है, आप इस चीज़ में ट्रेड करते हो तो समझने में चीज़ें मैं आपको वीडियो बना के डालता रहूँगा। मेरे चैनल सेक्शन में जो है Krishna Murti के नाम से चैनल है, जहाँ पे आपको NISM के रिगार्डिंग क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, चीज़ें कैसे आपको जो है एक्सप्लेन की जाती है, वहाँ पे आप जाओगे तो NISM के रिगार्डिंग जो भी आपको टॉपिक्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। फिलहाल जो है मैं आपको ये एक्सप्लेन करने वाला हूँ चीज़ें, उसके बाद जो भी होंगी वो एक्सप्लेन करता रहूँगा मैं। इंस्ट्रूमेंट टाइप जो है आपका इंडेक्स फ्यूचर है या स्टॉक फ्यूचर है, दो में आप ट्रेड करते हो। एक तो आपका इंडेक्स फ्यूचर होता है, दूसरा आपका जो है स्टॉक फ्यूचर होता है। कमोडिटी फ्यूचर भी हो सकता है, करेंसी फ्यूचर भी हो सकता है, लेकिन ये आपका ये इक्विटी डेरिवेटिव का एग्जाम है तो मैं यहाँ दो तक रिस्ट्रिक्ट रहता हूँ। मैं जो है बहुत डीप में नहीं जाता, जब मैं करेंसी का कमोडिटीज़ का क्लासेज आपको बताऊंगा तब चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। इंस्ट्रूमेंट टाइप जो है आपका इंडेक्स फ्यूचर है। अगर आपसे कोई पूछे निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड करते हो तो वो इंडेक्स फ्यूचर है, या इंडेक्स स्टॉक्स है तो वो इंडेक्स फ्यूचर है। सिंपल है, ऑप्शन का जब चैप्टर आएगा तो मैं पूरा कॉन्सेप्ट ऑप्शन का जो है क्लियर कर दूंगा, वीडियो आपको मिल जाएंगे, उसकी आप चिंता मत करो। तो यहाँ पे जो आप निफ्टी ट्रेड कर रहे हो, मैं एग्जांपल बोलता हूँ, निफ्टी यहाँ पे मैंने चूज़ किया तो निफ्टी आपका यहाँ पे नवंबर फ्यूचर, दिसंबर फ्यूचर, जनवरी फ्यूचर। ध्यान रखना, कोई भी आप एफ एंड ओ करते हो, फ्यूचर एंड ऑप्शन करते हो, थ्री मंथ्स का कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड करता है, नवंबर का, दिसंबर का, जनवरी का। ये आपको आने वाले क्लासेस में पता चल जाएंगे आपको। थ्री मंथ के ऊपर का कॉन्ट्रैक्ट आप नहीं ले सकते, ये चीज़ समझ गए। अब मैं यहाँ पे आपको आता हूँ, यहाँ पे देख लो अंडरलाइंग एसेट पूछेगा आपसे, इंस्ट्रूमेंट टाइप समझ गए, इंडेक्स फ्यूचर है या इंडेक्स ऑप्शन है वो अलग बताऊंगा, या इंडेक्स स्टॉक है। यहाँ पे आपसे पूछे एस बी आई नवंबर फ्यूचर है, इसको आप बाई सेल कर रहे हो तो वो आपका इंडेक्स फ्यूचर है या आपका स्टॉक फ्यूचर है, तो जाहिर सी बात है ये आपका स्टॉक फ्यूचर है। अंडरलाइंग एसेट का मतलब क्या होता है, आप किसके बिहाफ में फ्यूचर ट्रेड कर रहे हो। हर फ्यूचर का जो है ऑप्शंस का जो है एक अंडरलाइंग होगा, अंडरलाइंग नहीं होगा तो वो ट्रेड नहीं करेगा, क्योंकि at the end of the expiry, at the end of the expiry day उसको सेटलमेंट करना है। आप ऐसा जो है फ्यूचर को सीधा बाई करके आप एक्सपायरी नहीं कर सकते, उसको सेटलमेंट होना है। अगर मैं मान लो नवंबर का निफ्टी नवंबर का जो है मैं फ्यूचर बाई करता हूँ, जो कि फ्यूचर में फिलहाल अभी कैश सेटलमेंट है। मैं एग्जांपल बोलता हूँ, इसका मैं बाई करता हूँ, मतलब नवंबर के लास्ट थर्सडे को जो है मुझे यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी जो इसका इंडेक्स है मुझे वो बाई करना होगा डिलीवरी में, जो कि आपको इंडेक्स फ्यूचर एंड ऑप्शंस में होता नहीं है। यहाँ पे जो भी सेटलमेंट होगा आपका at the end of the expiry, मतलब क्लोजिंग डे को, वो आपका कैश में सेटलमेंट हो जाएगा, चाहे प्रॉफिट में या आपका लॉस में। सिंपल है, अंडरलाइंग एसेट का मतलब समझ गए। यहाँ पे निफ्टी और बाई करते हो तो निफ्टी फिफ्टी इसका अंडरलाइंग है, और आप बैंक निफ्टी बाई करते हो तो निफ्टी बैंक उसका जो है अंडरलाइंग है। अब मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे एसबीआई है। अगर मैं मान लो एसबीआई बाई कर रहा हूँ तो एसबीआई का अंडरलाइंग क्या होगा? मैं फ्यूचर बाई कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना, एसबीआई का अंडरलाइंग जो है एसबीआई स्टॉक होगा। मतलब मुझे 1500 क्वांटिटी जो है अगर मैं बाई कर रहा हूँ, फिलहाल 1.8 लाख का वैल्यू है, 1500 रुपीज़ इंटू जो भी प्राइस रहेगा आपका एक्सपायरी डे के दिन एसबीआई का, उस प्राइस पे आपको जो है पूरा का पूरा 1500 क्वांटिटी अपने डीमैट अकाउंट में लेना होगा। इसीलिए एसबीआई नवंबर फ्यूचर का अंडरलाइंग क्या हो गया, एसबीआई। आप एसबीआई नवंबर फ्यूचर बाई करके पीएनबी नहीं ले सकते अब डिलीवरी में। तो अंडरलाइंग हर फ्यूचर का, ऑप्शंस का, करेंसी का, कमोडिटीज का होता है, जहां पे आप एक्सपायरी के एंड में उसका जो मेन एसेट्स है उसको आप एज ए डिलीवरी ले लो। इसका मतलब यही होता है। फ्यूचर का मतलब यही होता है कि आप जो है नेक्स्ट मंथ के लिए या फिर एक पर्टिकुलर डेट के लिए जो है कॉन्ट्रैक्ट करते हो कि उस डेट को जो है मैं आपसे अंडरलाइंग बाई और सेल करूंगा। ये भी चीज़ समझ गए। तो अगर कोई पूछे आपसे अंडरलाइंग एसेट क्या होता है, निफ्टी फिफ्टी आप बाई कर रहे हो निफ्टी फिफ्टी होगा, बैंक निफ्टी आप बाई कर रहे हो फ्यूचर ऑप्शंस बैंक निफ्टी होगा। अगर आप बाई कर रहे हो पीएनबी का फ्यूचर ऑप्शन तो पीएनबी उसका अंडरलाइंग एसेट्स होगा। अगर आप गोल्ड बाई कर रहे हो फ्यूचर एंड ऑप्शंस में तो गोल्ड उसका अंडरलाइंग एसेट्स होगा। तो वो कॉमन चीजें जो है आपको समझ में आनी चाहिए। एक्सपायरी डेट, एक्सपायरी डेट क्या होता है, एक्सपायरी डेट इंडेक्स जो है आपको, आप निफ्टी बैंक निफ्टी ट्रेड करते हो वो आपको हर थर्सडे को वीक के एक्सपायर होता है, मतलब थर्ड का भी एक्सपायरी होगा, टेंथ का भी एक्सपायरी होगा, सेवनटीन्थ का भी एक्सपायरी होगा, ट्वेंटी फोर्थ का इसको बोलते हैं मंथली एक्सपायरी, वो भी होगा। तो जो भी आप इंडेक्स ट्रेड करते हो उसका आपको वीकली एक्सपायरी मिल जाएगा। लेकिन जो भी आप स्टॉक्स ट्रेड करते हो, मान लो एसबीआई ट्रेड किया, पीएनबी ट्रेड किया, आप मान लो एशियन पेंट ट्रेड किया, एमआरएफ ट्रेड किया, जो भी आप ट्रेड करोगे अगर वो futures एंड ऑप्शंस में अवेलेबल है, स्टॉक्स का जो सेटलमेंट है फिलहाल के रूल के अनुसार वो अभी जो है मंथली मंथली है, मतलब मंथ के लास्ट थर्सडे को जो है उसका एक्सपायरी होने वाला है। एक्सपायरी का मतलब उस डेट के बाद जो है वो कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड नहीं करेगा, आपको नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में एंट्री करना होगा। सिंपल कॉन्सेप्ट है, समझ गए। और लास्ट थर्सडे हॉलीडे है तो वन वर्किंग डे पहले आपका एक्सपायरी होगा, आगे नहीं होगा। ये भी कॉन्सेप्ट समझ गए। अब आते हैं आपका एक्सपायरी डेट समझ गए। ओपन प्राइस, ओपन प्राइस का मतलब मैं यहाँ पे निफ्टी आपका फ्यूचर यहाँ पे डेप्थ ओपन करता हूँ। यहाँ पे देख लो आपका ओपन प्राइस का मतलब आज 9:15 से लेके 3:30 के बीच में फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेड करता है। तो आज ओपनिंग प्राइस क्या है, 18,294 का है। तो ओपन प्राइस समझ गए, जो आपका ओपनिंग प्राइस है मार्केट ओपन होते ही। हाई प्राइस, आज का हाई कितना है, अभी मार्केट चल रहा है या हाई जा सकता है और भी, तो मतलब आज पूरे दिन में हाई कितना गया वो आपको यहाँ दिख जाएगा। लो प्राइस, आज पूरे दिन में लो कितना गया है वो आपको यहाँ दिख जाएगा। क्लोजिंग प्राइस का मतलब होता है प्रीवियस डे, मतलब मान लो आज ट्यूसडे है तो मंडे को 3:30 को जो है उसका क्या क्लोजिंग प्राइस था वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इसके बाद जो है नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ट्रेडेड, यहाँ पे देख लो वॉल्यूम जो है, ये वॉल्यूम मुझे लग रहा है ये स्टॉक्स का है। स्टॉक्स मतलब एक यहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना है, 50 का लॉट साइज है। अगर आपका 100 कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड होगा तो आपका 5000 क्वांटिटी माना जाएगा। तो मुझे लगता है ये जो वॉल्यूम है आपका वो जो है आप स्टॉक्स में भी दिखा सकते हो, वो जो है आप लॉट में भी दिखा सकते हो, वो डिपेंड करता है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ट्रेडेड का मतलब हो गया कितना कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड हुआ है। एक कॉन्ट्रैक्ट में 50 क्वांटिटी है। टर्नओवर इन लैक्स, टर्नओवर का मतलब क्या होता है, जितना क्वांटिटी, यहाँ पे मैं एग्जांपल बोलता हूँ, मैंने बाय किया निफ्टी फ्यूचर, तो 50 को जो है आप इससे मल्टीप्लाई कर दो, जो मल्टीप्लाई करने के बाद वैल्यू आने वाला है वो आने वाला है टर्नओवर। ये प्राइस मत देखना, ये मार्जिन रिक्वायरमेंट है। जब आपको टॉपिक आएगा तो इसके बारे में समझा दूंगा मार्जिन क्या होता है, इनिशियल मार्जिन क्या होता है, चीज़ें कैसे वर्कआउट करती हैं। फिलहाल अभी आप ये समझो, टर्नओवर जो है आपका आपके केस में इनकम टैक्स केस में अलग है, एक्सचेंज केस में अलग है, दोनों को एक कंपेयर मत करना। टर्नओवर फिलहाल एक्सचेंज केस में जो आपने क्वांटिटी है यहाँ पे उसको आप मल्टीप्लाई कर दो, टर्नओवर जो है वो कैलकुलेट कर लेती है आपको futures में एक्सचेंज। ऑप्शन में जो प्रीमियम आपने पे किया है बाइंग साइड में प्लस जो स्ट्राइक प्राइस है उसको ऐड कर दो, इंटू लॉट साइज कर दो, वो आपका जो है टर्नओवर है। तो आने वाली क्लासेस में जो भी होंगी आपको बताता रहूंगा मैं आपको। टर्नओवर इन लैक्स का मतलब समझ गए कितना टर्नओवर हुआ है आपका। और अंडरलाइंग वैल्यू जो है, अंडरलाइंग वैल्यू का मतलब होता है स्पॉट प्राइस, मतलब कैश मार्केट में जो है उसी अंडरलाइंग का क्या रेट चल रहा है। एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, यहाँ पे देखो निफ्टी का जो है 18,136 का रेट है, लेकिन आपको नवंबर कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड कर रहा है यहाँ पे आपको 18,224 पे। सर ये डिफरेंस क्यों है? 18,135 निफ्टी का रेट है, नवंबर का कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है 18,223 पे, दिसंबर का और महंगा मिलेगा आपको। दिसंबर का देख लो आपको सर ये 225 पे है, 308 पे है ये आपका, जनवरी का जो है ये आपका 360 पे है। तो क्या मैं सर जी इसको इंडेक्स को बाई करके कैश में इसको सेल कर दूं तो पैसे बनेंगे? आने वाले क्लासेस में जो है चीज़ें आप समझ जाओगे बनते हैं नहीं बनते हैं, या क्यों ऐसा प्राइस रखा गया है। जब मैं चीज़ें आपको बताता रहूँगा आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सिंपल टर्म में समझ गए। तो अंडरलाइंग जनवरी 23 फ्यूचर का पूछेगा आपसे कौन है, जो अभी का जो आपका इंडेक्स का निफ्टी 50 का चल रहा है स्पॉट रेट वो आप बता देना, उसी को यहाँ पे बताया गया है कि अंडरलाइंग वैल्यू क्या है। तो एसबीआई नवंबर फ्यूचर का अंडरलाइंग वैल्यू क्या हो सकता है, 615 का चल रहा है, लेकिन आपका एसबीआई का अंडरलाइंग वैल्यू जो अभी करंट मार्केट में स्पॉट प्राइस मतलब कैश मार्केट में जो ट्रेड कर रहा है वो चल रहा है सिक्स ट्वेल्व पॉइंट नाइन फाइव का। सिंपल है, आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। नीचे आओगे तो यहाँ पे एस बी I N का जो स्पॉट में चल रहा है, कैश में जो प्राइस चल रहा है वो दिख जाएगा। तो मैं आपको, आपके मन में सवाल आ रहा होगा सर जी मैं यहाँ पे कैश में बाई कर लेता हूँ सिक्स हंड्रेड थर्टीन पे, और जो है मैं सिक्स फिफ्टीन पे सेल कर देता हूँ, टू रुपीज़ का प्रॉफिट होगा मुझे एक्सपायरी के दिन, और फिफ्टीन हंड्रेड क्वान्टिटी है, मतलब मैं थ्री थाउजेंड रुपीज़ सेफली कमा लूँगा। कमा लोगे नहीं कमा लोगे क्या होगा उसके रिगार्डिंग जब भी आपको टॉपिक इसके रिगार्डिंग आएगी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। फिलहाल इतना ही था, मैं लंबा नहीं कर रहा हूँ, मैं जो है छोटे छोटे टॉपिक बना रहा हूँ, आप समझ जाओगे चीज़ें क्या हो रही है नहीं हो रही। तो समझ गए इंस्ट्रूमेंट टाइप क्या होता है, अंडरलाइंग एसेट्स क्या होते हैं, एक्सपायरी डेट क्या होता है, ओपन प्राइस क्या होता है, हाई प्राइस क्या होता है, लो प्राइस क्या होता है, क्लोजिंग प्राइस क्या होता है, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ट्रेडेड या शेयर्स बोल दो जो भी होगा क्या होता है, टर्नओवर इन लैक्स कैसे कैलकुलेट करते हैं और अंडरलाइंग वैल्यू क्या है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।